नमस्कार साथियों, मैं आपका दोस्त Ramteerth भारती आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel economics and NCERT में। साथियों, मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। साथियों, आज हम सिखाएंगे आपको कि बाइनरी अंकों को decimal में कैसे बदला जाता है या फिर decimal को बाइनरी में कैसे बदला जाता है। ठीक है, ये हमारा बाइनरी अंक दिए गए हैं, इनको हम decimal में कैसे चेंज करेंगे या फिर अगर कोई Decimal Number दिया है तो उसको हम बाइनरी में कैसे चेंज करेंगे। ठीक है, तो करते हैं हम आज के क्लास की शुरुआत। उससे पहले मैं बता दूं आपको कि ये पेपर फर्स्ट का टॉपिक है, पेपर फर्स्ट का टॉपिक है और ये बहुत सारी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है। अगर आप ये क्लास देखेंगे तो आपसे आपके binary to decimal या decimal to binary जो अंक होते हैं वो आपके हंड्रेड परसेंट पूरे पूरे आएंगे। ठीक है, तो करते हैं हम क्लास की शुरुआत। सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो कंप्यूटर होता है, कंप्यूटर सिस्टम में कितने नंबर होते हैं, कितने प्रकार के नंबर होते हैं। Computer system number, system number, ठीक है, कुछ प्रकार के नंबर होते हैं जो कि हमारे कंप्यूटर प्रणाली में प्रयोग किए जाते हैं। ठीक है, तो नंबर एक हमारा होता है जिसका थंबनेल है बाइनरी, Binary number. ठीक है, ये होते हैं हमारे जीरो और वन। ठीक है, तो जितने जिन संख्याओं में जितने डिजिट हैं उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बेस बोलते हैं। ठीक है, तो इसका बेस कितना हो गया, इसका बेस दो हो गया। क्यों? क्योंकि इसमें दो संख्या है। ठीक है, आगे हम बात करेंगे नंबर दो, decimal संख्याओं के बारे में, decimal नंबर्स के बारे में। ठीक है, और Decimal Number क्या होते हैं, ये होते हैं zero one two three four five six seven eight और नाइन। अब देखो इसमें कितने डिजिट डिजिट हो गए, इसमें भैया हो गए दस डिजिट, तो इसका बेस भी क्या हो जाएगा, दस। बेस क्या हो जाएगा, दस। ठीक है, आगे हम बात करेंगे Octal number के बारे में, Octal number के बारे में। ठीक है, जो Octal number होते हैं इनकी कुल संख्या आठ होती है, zero one two three four five six और सेवन। अब जब Octal number में डिजिट कितने हैं, आठ, तो इनका बेस कितना हो जाएगा, इनका बेस भी आठ हो जाएगा। ठीक है, आगे हम बात करेंगे अपने चौथे और लास्ट नंबर के बारे में, जिसको हम बोलते हैं Hexadecimal number. Hexa Decimal number, ठीक है। इनकी टोटल संख्या कितनी होती है भैया? सोलह होती है। तो इनका बेस कितना हो जाएगा? इनका बेस हम यहाँ लिख देते हैं, इनका बेस होता है सोलह, ठीक है। जितने डिजिट उतना बेस, जितने डिजिट उतना बेस, ठीक है। सीधी सी बात याद रखना, जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। A B C D E और एफ, ठीक है। देखो एक एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। तो बेस कितना हो गया? सोलह। क्यों? क्योंकि इसमें डिजिट की संख्या कितनी है? सोलह है, ठीक है। यहाँ ए इसको हम दस लिख सकते हैं, ये ग्यारह, ये बारह, ये तेरह, ये चौदह और ये पंद्रह, ठीक है। एक जीरो हमारा, ठीक है। तो इसका बेस कितना हो गया? इसका बेस हो गया सोलह। तो आप ये समझ चुके होंगे कि जो नंबर्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। ये नंबर जो होते हैं ये आपसे डायरेक्टली एग्जाम में पूछ ली जाती है कि किसमें किसका बेस टेन होता है, किसका बेस एट होता है, किसका बेस सिक्सटीन होता है, किसका बेस टू होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझ चुके होंगे। आगे हम बात करेंगे अब कि एक Binary number को, एक Binary number को decimal में कैसे चेंज करें, ठीक है। Decimal में कैसे चेंज करें, या फिर एक Decimal number को, एक Decimal number को बाइनरी में कैसे चेंज करें, ठीक है। यही दो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमारे पास कोई Binary number है, ठीक है। आप जो मन में हो वो Binary number लिख सकते हैं, ठीक है। मैं एक ऐसा तरीका बताऊंगा आपको कि वहां से कोई सा भी क्वेश्चन लिख लो जो आपके मन में आ रहा हो। जो मैं लिखा हूँ, जो मैं करा रहा हूँ वो आप मत लिखना, जो नहीं करा रहा हूँ वो लिखना आप, ठीक है। जैसे मैं यहाँ लिख रहा हूँ one zero one one zero zero one, ठीक है। कितनी भी बड़ी संख्या लिख सकते हैं आप, जितना आपके मन में आ रहा हो उतनी बड़ी संख्या आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारी क्या है, एक ये हमारी एक बाइनरी संख्या है, ठीक है। और बाइनरी संख्या का बेस कितना होता है? बाइनरी संख्या का जो बेस होता है वो दो होता है। इसको हमें क्या चेंज करना है, इसको हमें देखो कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे आएगा, ठीक है, बेस दे देगा लिख के यहाँ, तो बेस कितना द-, दस, दस जो बेस होता है किसका होता है, decimal का होता है, ठीक है। इस तरह से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। अब इन वाले क्वेश्चन से ये वाला क्वेश्चन हमें, इसका आंसर हमें निकालना है। तो सबसे पहले आप इनको थोड़ा इस तरह से लिख लो, one zero one one zero zero one, ठीक है, लिख लिया। अब इसके नीचे आप लिखते जाएंगे एक, इसका कलर चेंज कर लेते हैं, ठीक है।
एक, दो, चार, आठ, सोलह, चौंसठ, सॉरी, बत्तीस और चौंसठ। यानी हमें क्या करना है, एक का दूना दो, दो का दूना चार, चार का दूना आठ, आठ का दूना सोलह, सोलह का दूना बत्तीस और बत्तीस का दूना चौंसठ। ये काम कर लिया यहाँ तक। अब आपको ये काम करने के बाद जहाँ जहाँ एक लिखा है, जहाँ जहाँ एक लिखा है, ठीक है, उन संख्याओं को आपको क्या करना है, उन संख्याओं को जो नीचे संख्या है, ये वाली, ये वाली और ये वाली, इन संख्याओं को क्या करना है, आपको जोड़ना है। अब देखो चौंसठ प्लस सोलह प्लस आठ और प्लस एक, ठीक है, इन संख्याओं को आपको क्या कर लेना है, जोड़ लेना है, ठीक है, इन संख्याओं को आपको जोड़ लेना है और जो जीरो वाली संख्या है, जीरो वाली, ठीक है, इनको आप काट देंगे। क्या कर देंगे आप, इनको आप काट देंगे, ठीक है, इनको आपको नहीं लेना है। तो देखो चार और छः दस और आठ अठारह और एक उन्नीस के नौ, हासिल एक, एक और एक दो, दो और छः आठ, तो इसका decimal कितना आ गया हमारा, 89। अब हम पता कैसे करेंगे कि आंसर हमारा सही है या गलत है। अब ये तो हमने binary to decimal निकाल लिया, अब इधर हम क्या निकालेंगे, decimal to binary, ठीक है, decimal to binary. 89 को आप यहाँ लिखेंगे, ठीक है, और इसे दो से डिवाइड करेंगे। कितने से, दो से डिवाइड करेंगे। दो चौक आठ और दो चौक आठ, एक आप यहाँ लिख देंगे, ठीक है। देखो जब शेष बचेगा तब तो हमें यहाँ एक लिखना है, ठीक है, जब शेष बचेगा तब हमें एक लिखना है, और जब हमारा शेष नहीं बचेगा, जैसे कि अगली, अगले स्टेप में दो दूनी चार और दो दूनी चार, तब हमें यहाँ जीरो लिखना है, ठीक है, तब हमें यहाँ जीरो लिखना है, ठीक है। अब दो एकम दो और दो एकम दो, फिर से जीरो आ जाएगा क्योंकि कोई शेष नहीं बच रहा है, ठीक है। आगे हम लिखेंगे दो पंजे दस, ठीक है। अब यहाँ क्या बचा, एक शेष बचा, ठीक है, एक शेष बचा हमारा। दो दूनी चार, फिर से क्या हुआ, फिर से एक शेष बचा हमारा, ठीक है। दो एकम दो, कितना शेष बचा, जीरो शेष बचा और एक यहाँ आ जाएगा हमारा, ठीक है। अब इस तरफ से स्टार्ट करेंगे और इस तरफ को हम ये अंक जो भी आए हैं हमारे वो लिख लेंगे, one zero one one zero zero one. अब आप ये वाली संख्या, ये वाली संख्या और ये वाली संख्या मैच कर सकते हैं, ठीक है। दस ग्यारह डबल जीरो वन, दस ग्यारह डबल जीरो वन। तो यहाँ से आप क्वेश्चन को चेक भी कर सकते हैं, ठीक है। और यही क्या हो गया, यही हमारा decimal to binary हो गया। तो अगर आपको ये दोनों पद्धति आती है अच्छे से, मैंने इतना सिंपल समझाया कि कोई भी बच्चा इसे आराम से कर सकता है, ठीक है। Binary to decimal और decimal to binary, ठीक है। आप अगर थोड़ी सी भी प्रैक्टिस इसको घर पर कर लेंगे, आप यहाँ कोई सी भी संख्या ले सकते हैं, जो आपके मन में आ रहा है वो संख्या यहाँ आप ले सकते हैं और उसको इस तरह से हल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो एक क्वेश्चन हो गया, आगे हम एक क्वेश्चन और निकालते हैं, ठीक है। अब जैसे कि मान लो हमारा दूसरा क्वेश्चन, ठीक है, जैसे आप कोई भी संख्या आपके जो मन में आ रहा है ना वो संख्या आप यहाँ लिख लीजिए, one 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 one, ठीक है। हमने यहाँ जीरो को शामिल नहीं किया, ठीक है। अब ये लिख लिया हमने, पांच बार वन लिख लिया, वही से फिर से वही प्रणाली अपना वन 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 वन, क्या लिखेंगे, एक दो चार आठ और सोलह, ठीक है, ये लिख लिया। अब उस वाले में क्या था, उस वाले में जीरो शामिल था, लेकिन यहाँ हमारा जीरो शामिल नहीं है, यहाँ हमारा जीरो शामिल नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इन सब संख्याओं को जोड़ लेंगे, सोलह प्लस आठ प्लस चार प्लस दो और प्लस एक, ठीक है। छः और आठ चौदह और चार अठारह, अठारह और दो बीस और एक इक्कीस का एक, ठीक है, हासिल दो, दो और एक तीन, थर्टी वन का ये क्या हो गया हमारा, तो इसका जो बाइनरी है इसका क्या आ जाएगा decimal थर्टी वन, ठीक है। चेक करें, ये तो हमारा बाइनरी, सॉरी ये तो हमारा binary to decimal हो गया, इसको हम चेक करेंगे अब decimal to binary में, ठीक है। देखो थर्टी वन है, सॉल्व करेंगे इसे दो से, हम दो से भाग देंगे, दो एक कम दो, कितना बचा, एक बचा ग्यारह हो गया, दो पंजे दस, क्या बच रहा, एक शेष बच रहा, ठीक है। दो सत्ते चौदह, एक शेष बचा, ठीक है। दो तिया छः, एक शेष बचा, ठीक है। दो एक कम दो, एक शेष बचा। देखो इसका आंसर कितना आ गया, इधर से इधर को लिख लो, ये ये आपको बहुत ध्यान देना है कि ये नीचे से ऊपर को लिखा जाएगा, अगर ऊपर से नीचे को लिख लिया तो आपका आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ ये ध्यान देने वाली चीज है, one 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 one, ठीक है। ये फिर से बाइनरी में चेंज हो गया, ठीक है। उसी क्वेश्चन को हमने किसमें किया था, इसको पहले decimal में चेंज किया था, फिर हमने decimal को फिर से बाइनरी में चेंज कर दिया। तो इससे आपका क्वेश्चन भी हो गया सॉल्व, और आपको ये भी पता चल गई कि हमारा क्वेश्चन गलत है या क्वेश्चन हमारा सही है, ठीक है। आगे हम क्वेश्चन और करेंगे, तीसरा क्वेश्चन, ठीक है। अब जैसे कि आप कोई भी संख्या मन में सोच लें, कोई भी संख्या सोच लो और उसको सॉल्व करने लग जाओ, one zero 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 one, जीरो वन वन, ठीक है, इतनी बड़ी संख्या हमने यहाँ ली है, ठीक है। इसको हम चेंज करेंगे decimal में, ठीक है, किसमें, decimal में। हो जाओ तैयार। फिर से क्या करना है हमें, देखो यहीं लिख लो, ठीक है, या फिर दूर दूर लिख लो, थोड़ा लिखने में दिक्कत हो जाएगी। वन जीरो वन वन, देखो one triple zero one zero one one, ठीक है। फिर से वही सिस्टम अपनाएंगे हम, एक कलर चेंज कर लेते हैं, ठीक है, वन टू फोर एट, ठीक है, दुगना लिखना है, वन का दो, दो का चार, चार का आठ, आठ का सोलह, सोलह का बत्तीस, बत्तीस का चौंसठ और चौंसठ का एक सौ अट्ठाईस, ठीक है, ये लिख लिया हमने। अब हमें क्या करना है, जीरो वाले को तो भैया बिल्कुल काट देना है, जीरो वाले को बिल्कुल काट देना है, जीरो वाले को काट दो। बाकी का हमारा एक सौ अट्ठाईस प्लस आठ और प्लस दो और प्लस एक, ये बचा है, ठीक है। इसको जोड़ लो, आठ और आठ सोलह, सोलह और दो अठारह, अठारह और एक उन्नीस के नौ हासिल एक, एक और दो तीन, ठीक है, और एक हमारा ये आ गया। तो ये हमारा कितने का आंसर हो गया, एक सौ उनतालीस का, ठीक है, एक सौ उनतालीस हमारा आंसर आ गया। तो इसका बेस क्या होगा, टेन, ठीक है। अब हम इसको फिर से चेक करते हैं और उसी चेक करने के बहाने हम decimal to binary भी कर लेंगे, ठीक है। यहाँ लिखेंगे हम एक सौ उनतालीस, ठीक है, इसे दो से डिवाइड करते चलेंगे हम, ठीक है, दो से, दो चिक्का बारह, यहाँ कितना हो गया अठारह, एक बचा, दो नेम अठारह, एक शेष रह गया, ठीक है, लिखना है यहाँ, एक शेष रह गया, दो तिया छः और दो चौक आठ, फिर से एक शेष रह गया, ठीक है, दो तिया दो एकम दो, दो सत्ते चौदह, फिर से जीरो आ गया यहाँ पर, कोई शेष नहीं बचा है हमारा, ठीक है, कोई शेष नहीं बचा है। दो अट्ठे सोलह, एक शेष बचा है, ठीक है, एक शेष बचा है। दो चौक आठ, जीरो बचा है, ठीक है, कोई शेष नहीं है तो जीरो लिखेंगे। दो दूनी चार, फिर से जीरो लिखेंगे, और दो एकम दो, फिर से जीरो लिखेंगे। इधर से इधर को आप इस संख्या को लिख लेंगे, one zero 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 one zero one one, ठीक है। इसका बेस कितना हो जाएगा हमारा, दो हो जाएगा। तो आप कोई भी संख्या को decimal में चेंज कर सकते हैं बाइनरी से, और decimal से बाइनरी में चेंज कर सकते हैं, कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका हमने आपको सिखाया है। आगे आप और भी कितना ही बड़ा क्वेश्चन आप आ जाए, कोई सा क्वेश्चन आप नहीं छोड़ने वाले, ठीक है। अगर ये क्लास आपने पूरी देखी तो आपको ये क्वेश्चन, आपका ये क्वेश्चन एग्जाम में होना ही होना है, कोई भी रोकने वाला नहीं है, ठीक है। चलो इसी एक सवाल आपको और करा देते हैं, ठीक है, एक सवाल आपको और करा देते हैं।
मान लो one zero one zero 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 one, ठीक है, ये संख्या देखते हैं, ये बाइनरी में, इसको आपको चेंज करना है decimal में, ठीक है, decimal में चेंज करना है। अब इसको हम वैसे ही लिखेंगे one zero one zero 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 और वन, ठीक है। फिर से क्या करेंगे, फिर से वही तरीका अपनाएंगे, एक दो चार आठ सोलह बत्तीस और चौंसठ, ठीक है, ये लिख लिया आपने बत्तीस चौंसठ, ठीक है, ये लिख लिया। इसको लिखने के बाद जीरो वालों को काट दो, ठीक है, जीरो वालों को काट दो, बाकी का क्या करेंगे हम, जोड़ लेंगे, चौंसठ प्लस सोलह प्लस एक, ठीक है, देखो एक ये बचा, सोलह ये बचे, चौंसठ ये बचे। अब देखो चौंसठ और सोलह कितने हुए, अस्सी और एक इक्यासी, ठीक है। देखो चार अच्छे दस और एक ग्यारह के एक हासिल एक, एक और एक दो अच्छे आठ, ठीक है। अब इसका आप, ये मैंने किस में चेंज कर दिया, ये मैंने decimal में चेंज कर दिया, किस में, decimal में। आपको होमवर्क है कि आप इक्यासी को किस में चेंज करेंगे, इक्यासी को आप चेंज करेंगे बाइनरी में, ठीक है, बाइनरी में। हालांकि यहाँ निकला हुआ है लेकिन आप खुद निकाल के देखेंगे इसको, ठीक है, फिर आंसर अपना मैच करेंगे यहाँ, ठीक है। पांचवा सवाल हम आपको और कराते हैं। पांचवा सवाल को आपको होमवर्क है, ठीक है, होमवर्क है, आपको निकालना है एक, ये निकालना है, पाँच सौ का निकालना है, ठीक है, दो सौ का निकालना है, तीन सौ उनहत्तर का निकालना है, one zero zero one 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 ये निकालना है, ठीक है। तो ये आपको पांच क्वेश्चन घर से करने हैं, ठीक है। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट्स के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ साथियों, जय हिंद, जय भारत।